दोस्तों, यदि आप cryptocurrency के अंदर काम करते हैं तो आपने इस न्यूज़ के बारे में तो ज़रूर सुना होगा कि हांगकांग दोबारा से अपनी ट्रेडिंग स्टार्ट करने वाला है cryptocurrency के अंदर एक जून के अंदर, और यही कारण है मार्केट के अंदर पंप होने का, क्योंकि यूएसए के बाद जो दूसरे नंबर पे सबसे बड़ी जो मार्केट है वो चाइना की मार्केट है। और चाइना ही एक ऐसी मार्केट है जो पूरी मार्केट को हिला देती है। जहाँ पर हम बात करते हैं पिछले एक डेढ़ महीने पहले की, तो बीटीसी काफ़ी डाउन चल रहा था और जैसे ही न्यूज़ आई कि चाइना की मार्केट दोबारा से ओपन होने वाली है cryptocurrency के लिए, तो दोबारा से बहुत अच्छा पंप देखने को मिला है। तो आज की वीडियो इसी के ऊपर है। मैं आपको ऐसे तीन टोकन के बारे में बताऊंगा जो फेमस चाइनीज़ टोकन है, जिनके अंदर इन्वेस्टमेंट अगर आप आज करते हैं तो बहुत अच्छा प्रॉफिट देखने को मिल सकता है विद इन अ वीक। और सबसे बड़ी बात यहाँ पर ये रहेगी, मैं आपको चार्ट पैटर्न के हिसाब से बताऊंगा किस लेवल पे आपको बाइंग करनी है, किस लेवल पे सेल करना है और स्टॉप लॉस कहाँ पर लगाना है। आपने बहुत से यूट्यूबर्स की वीडियो देखी होगी, उन्होंने केवल आपको टोकन बताए हैं, बट ये नहीं बताया कि आपको स्टॉप लॉस कहाँ पर लगाना है और किस लेवल पे आपको बाइंग करनी है। तो आज की वीडियो इसी के ऊपर होगी। दोस्तों, डेली बेसिस के ऊपर वीडियो लाता हूँ, जस्ट आपको इतना करना है, एक ये लाल बटन दिख रहा होगा, इसको जाके सब्सक्राइब करना है, क्योंकि डेली मैं आपको ऐसी ऐसी वीडियो ला के देता हूँ जहाँ पर मैं आपको बताता हूँ चार्ट पैटर्न के हिसाब से कैसे काम करते हैं, टेक्निकल के हिसाब से कैसे काम करते हैं, मार्केट दो तरीके से चलती है, फंडामेंटल और टेक्निकल। जहाँ पर हम बात करते हैं फंडामेंटल, वो न्यूज़ बेसिस पे होती है, तो जैसे ही न्यूज़ आएगी मार्केट एकदम से पंप होगी और एकदम से डंप होगी। उसके बाद को उसके बाद न्यूज़ आने के बाद जो मार्केट चलती है वो साइडवेज चलती है, वो चलाते हैं वेल्स। तो वेल्स क्या करते हैं, जिन लोगों ने पैसा इन्वेस्टमेंट कर रखा है, रिटेल इन्वेस्टर, उनके पैसे को खाते हैं। यदि आपको समझ में आ जाता है कि वेल्स साइकोलॉजी किस तरह से काम करती है और वेल्स किस तरह से आपको फंसाते हैं, अगर ये आप जान लेते हैं तो आपके पास वो कला आ जाएगी जिससे आप वेल्स को भी फंसा सकते हैं। तो आज की वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा, धीरे धीरे आपको सब चीज़ें समझ में आ जाएगी। धीरे धीरे मैं आपको चार्ट पैटर्न, कैंडलस्टिक पैटर्न सब कुछ बताता चला जाऊंगा। पिछली जो वीडियो थी उसमें मैंने बोलिंजर बैंड के बारे में बताया था, आज मैं आपको प्राइस एक्शन के बारे में बताऊंगा। तो, तो जान लेते हैं, पहला जो टोकन है हमारी लिस्ट के अंदर वो है डॉट टोकन। तो दोस्तों ये हमारा डॉट टोकन है, ये हमारा पूरा क्लियर चार्ट है, मैंने आपके सामने क्लियर चार्ट करके दिखा दी है। अब हम देखेंगे किस लेवल पे आपको यहाँ पर एंट्री ले सकते हैं। देखिए सबसे अच्छी चीज़ यहाँ पर ये है कि मैं आपको जो स्टॉप लॉस दूंगा यहाँ पर बहुत ही कम लेवल का स्टॉप लॉस दूंगा, केवल सात से आठ परसेंट का आपका स्टॉप लॉस रहेगा। यानी कि आपने दस हज़ार रुपये इन्वेस्टमेंट करें तो केवल आपके आठ सौ रुपये ही ऐसे होंगे जो दाव पे लगे रहेंगे। उसके बाद आप प्रॉफिट बहुत अच्छा जनरेट कर सकते हैं। यहाँ पर ये लेवल ऐसा हो गया, यहाँ पर ये दोबारा दोबारा ये वापसी हो रहा है। आप देखेंगे इस लेवल को टच करा, फिर ऊपर गया, फिर ये नीचे आया, बट इसने इस लेवल को नहीं तोड़ा, फिर ये नीचे आया, यहाँ तक इस लेवल तक आया, ये तीन बार इसने ट्राई करा है बट इसने इस लेवल को नहीं तोड़ा है। तो यानी कि क्या हो गया दोस्तों, ये इसके लिए एक तरह की सपोर्ट बन गया। तो हमने क्या करना है, सिंपली हमको यहाँ पर इसको बाइंग करना है। इस लेवल पे यदि आप इसको बाइंग करते हैं तो आपका स्टॉप लॉस क्या हो गया, 5.11, यानी कि 7 से 8% आपका स्टॉप लॉस हो गया। उसके बाद प्रॉफिट देख लेते हैं। यदि मैं इस लेवल पे बाइंग करता हूँ तो मेरा प्रॉफिट कितना बन के आता है, तो मेरा जो स्टॉप लॉस है वो केवल इतना सा मेरा स्टॉप लॉस बन के रहेगा। और जो मेरा प्रॉफिट देखिए, मेरा जो प्रॉफिट है वो किस लेवल तक आ चुका है, ये मेरा स्टॉप लॉस हो गया, ठीक है। और जो मेरा प्रॉफिट है यहाँ पर देखिए, ये मेरा जो प्रॉफिट है यहाँ तक ये रहा, यानी कि आप देखिए किस लेवल तक ये जा सकता है, ठीक है। जो हमारा पहला टारगेट हम देख लेते हैं, पहला टारगेट हमने इन्वेस्टमेंट करी 5.47 के लेवल पर। पहला टारगेट हमारा क्या होगा, यदि शॉर्ट टर्म टारगेट रखना है तो ये रख सकते हैं, ये वाला जो लेवल है ये हमारा पहला टारगेट हो गया 5.87। यदि ये इसको ब्रेक करता है, फॉर एन एग्जांपल इसको ये यहाँ से ब्रेक कर लेता है, तो उसके बाद हमको क्या करना है, 5.85 के आसपास ये आप अपने जो ये क्रिप्टोज है इसको निकाल लीजिएगा। और यहाँ से क्या होगा, ये इस लेवल को अगर ब्रेक नहीं करता तो ये यहाँ से नीचे दोबारा चला जाएगा, बट आप यहाँ पर एग्जिट मार चुके हैं। अब यहाँ पर काफ़ी लोग ये पूछेंगे यार अगर ये यहाँ से ऊपर चला गया फिर क्या करें। देखिए यदि ये इसको क्रॉस करता है 8586 के लेवल को क्रॉस करता है और यहाँ पर हरी कैंडल बनना स्टार्ट हो जाती है, तो आपको क्या करना है, आपको फिर से यहाँ से बाइंग करनी है और आपका जो इस बार स्टॉप लॉस होएगा वो 5.85 का होगा। ये जो लाइन है ना, ये आपका स्टॉप लॉस बन जाएगा। और उसके बाद आपका जो टारगेट क्या बन के आएगा, आपका जो टारगेट बन के आएगा वो आएगा ये वाला, ये आपका टारगेट होगा। अगला जो टारगेट होगा वो ये भी हो सकता है, अगर इससे शॉर्ट में रखना है आपको चीज़ें तो आपका दूसरा टारगेट ये बन जाएगा, ठीक है, 6.19। और इसके बाद हमारा तीसरा टारगेट जो होगा, बड़ा टारगेट, वो रहेगा ये वाला 6.96। तो आप देख सकते हैं कितने कम पैसे में आपने अच्छा खासा प्रॉफिट जनरेट कर लिया। अब आप यहाँ पर बात ये आती है लॉन्ग टाइम रखने की चीज़ें। देखिए लॉन्ग टाइम भी आप तभी रख सकते हैं जब आपको लेवल पता हो कि किस लेवल पे आपका स्टॉप लॉस बना हुआ है। ऐसा नहीं कि आपने किसी भी शेयर को कहीं पर भी खरीद लिया और उसको खरीद के छोड़ दिया और पता चला कि वो गिर गया, वहाँ से कोई स्टॉप लॉस नहीं लगाया, कोई कुछ नहीं लगाया, तो वो सबसे बड़ा आपके लिए खतरनाक बन के रह जाएगा। तो आपको ऐसा नहीं करना है, ठीक है ना, समझ गए चीज़ को। अब हम आते हैं अपने दूसरे टोकन की तरफ, वो है टीआरएस टोकन। दोस्तों ये भी बहुत ही फेमस टोकन है चाइनीज टोकन का। इनका जस्टिन सुन इसके सीईओ थे, वो भी एक चाइनीज़ बंदे हैं और चाइना के अंदर ये टोकन काफ़ी अच्छा पंप कर सकता है और चाइना के अंदर इस टोकन की काफ़ी ज़्यादा वैल्यू है। तो दोस्तों इस टोकन के अंदर हम अपनी इन्वेस्टमेंट यहाँ पर कर सकते हैं। देखिए ये जो लेवल चल रहा है अभी फ़िलहाल हम बात करते हैं पिछले एक महीने की, तो फंडामेंटल न्यूज़ काफ़ी अच्छी है। इस लेवल से ये, ये आप देखेंगे 0.04 लेवल से ये उठकर आज यहाँ पर 0.07 के लेवल पे आ चुका है। बट अगर हम आपको इन्वेस्टमेंट करनी है इस लेवल पे तो हमारा जो टारगेट होगा नेक्स्ट जो 0.09 का टारगेट होगा। तो यहाँ पर हमारी अगर इन्वेस्टमेंट होती है, मैं आपको दिखा देता हूँ, तो स्टॉप लॉस हमारा कहाँ पर बनेगा। मैं यहाँ पर इसके अंदर इन्वेस्टमेंट करता हूँ तो मेरा जो स्टॉप लॉस बनेगा वो बनेगा ये वाला हमारा स्टॉप लॉस बन जाएगा। मैं आपको दिखा देता हूँ, ये वाला हमारा स्टॉप लॉस बन जाएगा zero point zero seven dollar के आसपास का हमारा स्टॉप लॉस बन जाएगा। यानी कि आप देखेंगे दस परसेंट का हमारा यहाँ पर स्टॉप लॉस हो गया, ठीक है। अब हम यहाँ पर आते हैं इसके टारगेट के बारे में, आप देख लेते हैं यहाँ पर इसको क्लिक करेंगे और यहाँ पर आके ये हमारा स्टॉप लॉस बन गया और हमारा टारगेट देखेंगे, हमारा जो टारगेट है वो किस लेवल तक है, ये वाला हमारा टारगेट बन जाता है। ये देखिए अच्छा खासा हमारा टारगेट बन जाता है, ये रहा। आपका स्टॉप लॉस केवल इतना सा है और टारगेट देखिए कितना बड़ा है। ये दोस्तों चीज़ें तभी आपको समझ में आई है जब आपको चार्ट के बारे में पता चला है। दूसरा जो हमारा टारगेट रहेगा वो ये रहेगा, दूसरा टारगेट हमारा रहेगा जीरो पॉइंट वन टू। अब अगर ये इस लेवल को तोड़ता है तो यहाँ से फिर से दोबारा से ये इस लेवल तक जा सकता है। हम हमारा सेम वही रहेगा, इस लेवल से पहले एग्जिट कर देना है, इस लेवल से पहले आपको एग्जिट कर देना है। उसके बाद क्या कर देना है, अगर ये इस लेवल को तोड़ता है, दो तीन यहाँ पर हरी कैंडल बनती है, फिर से दोबारा से बाइंग करनी है और स्टॉप लॉस ये लेवल का रखना है। तो दोस्तों इस तरह से आपको काम करना है। दोस्तों नेक्स्ट जो टोकन है चाइनीज कम्युनिटी का सबसे शानदार टोकन है वैट टोकन वी चैन। इसके बारे में हर कोई जानता है, इसके बारे में बताने की जरूरत नहीं है। यदि फिर भी आप जानना चाहते हैं, ये एक ऐसा सप्लाई चेन टोकन है जिसका ऑटोमोबाइल कंपनी यूज करती है। ये बहुत ही शानदार टोकन है। फिलहाल ये टोकन बहुत ही कम रेट में मिला है, चिल्लड़ के रेट में। यदि आप इस लेवल पर बाइंग करते हैं तो अगर थोड़ी सी भी बुल रन आती है, इस टोकन के अंदर आग लगने वाली है। बहुत ही शॉर्ट टाइम पे मैं आपको इसमें बताऊंगा, केवल सात से आठ परसेंट के आसपास आपको लॉस में आप जो गेन कर सकते हैं वो डबल से ट्रिपल रेट आप इसके अंदर ले सकते हैं। देखिए स्टॉप लॉस इसका बहुत ही शॉर्ट में आपको स्टॉप लॉस बताने वाला हूँ। ये वाला लेवल zero point one eight five dollar के आसपास का इसका लेवल स्टॉप लॉस बन जाएगा। फिलहाल जो रेट चल रहा है zero point zero two dollar के आसपास चल रहा है, यानी कि केवल दस परसेंट के आसपास, दस से इवन सात से आठ परसेंट के आसपास आपका स्टॉप लॉस हो गया। अगर मैं यहाँ से इसमें चार्ट के हिसाब से देख लेता हूँ, मैंने यहाँ इसके अंदर यहाँ पर बाइंग कर दी है और यहाँ पर आप देखेंगे कि किस लेवल पर आप चीज़ें समझीजिए कि ये हमारा केवल इतना सा हमारा ये स्टॉप लॉस बन के आ जाता है। और प्रॉफिट देखिए, प्रॉफिट कितना लंबा है, इसके अंदर प्रॉफिट बन जाता है। सेम चीज़ जैसा मैंने आपको उसमें बताई थी, सेम चीज़ आपको इसमें फॉलो करनी है। अपने टारगेट को यहाँ पर काटना है, प्रॉफिट बुक करना है। सिंपली आप इस लेवल पर जाएंगे, इस लेवल को ये पहला जो हमारा टारगेट हो गया वो ये वाला हो गया। अगर इसको क्रॉस कर देता है उसके बाद हरी कैंडल बनती है, फिर दोबारा से बाइंग करना है, फिर स्टॉप लॉस ये बन जाएगा। दूसरा टारगेट ये हो गया आपका zero point zero two six level, तीसरा टारगेट हो गया ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री लेवल। दोस्तों इस तरह से आपको चीज़ें मेंटेन करनी है, इस तरह से आप प्रॉफिट में आ सकते हैं। किसी भी cryptocurrency के अंदर आपको सबसे पहले ज़रूरी है उसका टेक्निकल चार्ट आप जरूर देखें कि किस लेवल पे चल रहे हैं, क्योंकि दोस्तों वेल्स बैठी हैं, बहुत मोटा मोटा पैसा लेके बैठी हैं। आप अपने आप को एक बूंद मानेंगे, ये पूरा समंदर है।
बूंद से समंदर को जीतना बहुत ही मुश्किल है। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, छोटी छोटी बूंदों को कमाना पड़ेगा। फॉर एन एग्जाम्पल, अगर आपके पास दस हज़ार रुपये है तो दस हज़ार रुपये एक सेकंड के अंदर चले जाएंगे। यदि आप उन दस हज़ार में से केवल एक हज़ार का अगर आप रिस्क लेते हैं और तब आप कमाने बैठते हैं तो आप अच्छा कमा सकते हैं। डेली आपको पैसा कमाना है। डेली पैसा कमाने के लिए आपको चाहिए टेक्निकल नॉलेज। टेक्निकल नॉलेज में चार्ट नॉलेज चाहिए आपको, चार्ट पैटर्न चाहिए, बोलिंजर बैंड चाहिए, प्राइस एक्शन चाहिए। ये चीज़ें कौन सिखाएगा? ये चीज़ें दोस्तों मैं सिखाऊंगा। धीरे धीरे आपको चैनल के ऊपर ये चीज़ों के बारे में पता चलता रहेगा। बस आपको इतना करना है, सब्सक्राइब बटन को क्लिक करना है, जस्ट इतना करना है आपको। और ये बिल्कुल फ्री है, आपसे कोई भी चार्ज नहीं लिया जा रहा है। यहाँ पर आपको नॉलेज ही नॉलेज मिलेगी। और आपको क्या करना है, हमारा टेलीग्राम चैनल दे रखा है नीचे, टेलीग्राम को जाके जरूर फॉलो कीजिएगा।